22 दिसंबर को हुई थी रिलीज, जबरदस्त एक्षन है फिल्म में, अली अब्बास जफर ने की है डाइरेक्ट, सुपस्टा सल्मान खान ने टाइगर जिंदा है के साथ एक बार फिर साबित कर दिया है कि बॉक्स ओफिस के सुल्तान वही हैं, वे अपने करिया में अभी तक बारव फिल्मों के साथ सौ करोड रू का आंकरा पार कर चुके हैं जबकि उनकी दो फिल्में, सुल्तान तीन सौ बीस करोड रू और बजरंगी भाईजान तीन सौ करोड रू का आंकरा चुचुकी हैं, वैसे भी वे बॉलीवुड में सबसे ज्यादा सौ करोडी फिल्में देने वाले हीरो हो चुके हैं फिल्म का चार दिन का बॉक्स ओफिस कलेक्शन 151.47 करोड रूद रहा है टाइगर जिंदा हाई बॉक्स ओफिस कलेक्शन डे फॉर महस चार दिन में 150 करोड पार हुई सलमान खान की फिल्म अगर पहले तीन दिन की कमाई की बात करें तो सलमान की टाइगर जिन्दा है से पहले की तीन में से दो फिल्मों ने अपने वीकेंड पर ही 100 करोड रू का आंकड़ा पार कर लिया था बजरंडी भायजान ने पहले वीकेंड पर 102.60 करोड रू कमाई थे सुल्तान ने 105.53 करोड रू कमाई जबकी ट्यूबलाइट 62.77 करोड रू ही कमा सकी थी ताइगर जिन्दा है ने तीसरे दिन 114.93 करोड रू कमाई हैं बाहु बनी का रिकॉर्ड तोड़ा